नमस्कार दोस्तों, आप सभी को chhotanagpur piano में हार्दिक हार्दिक स्वागत है। झारखंडी जोहार है। तो दोस्तों, जब भी हम लोग कोई गाना प्ले करते हैं ऑक्टेव के अंदर, किसी पार्टिकुलर ऑक्टेव में हम लोग जब कोई गाना प्ले करते हैं तो उसमें कई जगह कोड हम लोग इस्तेमाल करते हैं, या तो अच्छे अच्छे जो piano वादक है वो कोड का इस्तेमाल करते हैं। तो कोड आप कैसे लगा सकते हैं और कोड कैसे बनता है, तो चलिए आज का video में हम लोग कोड सीखते हैं। तो उसके लिए देखिए हमको एक छोटा सा नोट पैड यूज करना पड़ेगा। तो जैसे आप यहाँ देख रहे हैं, मेरा सरगम का नोट्स पहले से लिखा हुआ है, सा रे गा मा पा धा नी सा भी लिख ही देते हैं। तो ये सरगम का मान लीजिए हमारा नोट्स है, तो इसी के आधार पर जो है हमारा मतलब ऑक्टेव में जो है कोड बनता है। तो सबसे पहले सा का यदि हम कोड बनाना चाहें तो सा का कोड बनाएंगे इस टाइप से। तो सा का कोड बनाएंगे तो कैसे बनेगा, तो एक एक क्या करना है, बीच में हमारे सरगम का जो है बीच का जो है एक एक मतलब हम नोट्स जो है छोड़ देंगे। तो सा लिख लिए, उसके बाद में तो यहाँ क्या लगेगा, सा का हम यदि कोड बनाएंगे तो बन जाएगा सा, और रे को छोड़ देना है, एक बीच में छोड़ देना है एक नोट्स। उसके बाद देखिए गा है तो गा, उसके बाद मा छोड़ करके, क्योंकि एक हमको बीच में छोड़ना है, उसके बाद फिर यहाँ पा है। तो ये दोस्तों आपका सा का जो है ये आपका कोड हो गया, सा गा पा, ये सा का कोड हो गया। अब उसी तरह से हम रे का बनाएंगे, इस तरह से हम रे का बनाएंगे तो क्या बनेगा, रे मा धा बनेगा। इस टाइप से रे का बनाएंगे तो रे मा धा हो गया। तो इस प्रकार से रे का कोड हो गया, रे मा धा, इस टाइप से। अब उसी तरह से हम गा का बनाएंगे, गा के यदि कोड बनाएंगे तो गा पा नी बन जाएगा, गा पा नी इसका कोड बन गया। अब उसी तरह से यदि हमको बनाना है माँ का कोड, गा के बाद हमको बनाना है माँ का कोड, तो माँ का कोड कैसे बनेगा, माँ धा सा बन जाएगा। माँ का कोड बनेगा माँ धा सा, माँ धा सा। अब उसके बाद पा है, तो पा का कोड कैसे बनेगा, तो पा का बन जाएगा, देखिए यहाँ पे पा है तो पा के बाद देखिए नी यहाँ पर है, तो पा और नी तो आपको मिल गया, तो पा नी और रे बनेगा आपका, पा नी रे बनेगा। तो दोस्तों कहने का मतलब है जिस आधार से, जिस फार्मूले से मैं इसका कोड बना के आप लोगों को दिखा रहे हैं, देखिए अच्छे से, तो इसी तरह से जो है एक एक नोट्स बीच में आप गैप करके जो है छोड़ करके इस तरह से बनाएंगे तो आपका जो है कोड बन जाएगा। हाँ, बशर्ते इसमें ऐसा है कि कुछ कोड इसमें मेजर बनेगा और कुछ माइनर भी कोड भी बनेगा, लेकिन ज़्यादातर जो है गाना के हिसाब से ऑक्टेव में आप देखेंगे तो इसी आधार से जो है कोड अप्लाई होता है गाना में। तो इसीलिए मैं इस फार्मूले से बनाया। तो कुछ कुछ भाई लोग आपको मतलब जैसे मेजर कोड के लिए वन फाइव एट लगाते हैं, माइनर के लिए वन फोर एट लगाते हैं, लेकिन इस आधार से हम इसीलिए बता रहे हैं क्योंकि ज़्यादातर जो अप्लाई होता है ऑक्टेव के अंदर वो इसी आधार पे होता है। तो चलिए इसको हम लोग थोड़ा देख लेते हैं, कीबोर्ड पे इसको हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। तो इस टाइप से यदि हम लोग इसको कीबोर्ड पर देखेंगे तो इस ऑक्टेव में हम लोग ले लेते हैं इसको, इस ऑक्टेव में। तो इस ऑक्टेव के लिए देखिए, मान के चलिए इसको हम लोग सा मान लिए, सरगम पहले हम लोग इसमें निकालते हैं सा रे सा रे गा मा पा धा नी सा। तो ये हमारा सरगम हो गया सा रे गा मा पा धा नी सा। तो इसमें देखिए अब हम सा का जैसे मैंने इस नोट में देखिए सा का जैसे सा गा पा मैंने बनाया, तो सा गा पा कहाँ है, तो ये हमारा सा हो गया और ये गा हो गया और ये पा हो गया, तो ये बन ये बन जाएगा हमारा सा का कोड, इस टाइप से प्ले होगा। अब उसी प्रकार से रे का देखते हैं, तो रे का देखिए, रे का कोड ये होगा, ऐसे अप्लाई होता है कीबोर्ड पे ऑक्टेव पे, ये हो गया। अब उसी प्रकार से हम देखते हैं गा का, तो गा का क्या है, गा पानी इस टाइप से है, तो कैसे प्ले होगा ये, तो ये ये गा का आपका कोड हो गया। अब हम माँ का निकालते हैं, तो माँ का देखिए आपको इस टाइप से बनेगा, ये माँ का कोड हो गया। अब पा का निकालेंगे तो पा का देखिए ये आपका पा का कोड हो गया ये, उसके बाद धा का कोड हो गया ये, अच्छा से दिखाते हैं आप लोग को, ये धा का हो गया। उसके बाद ये नी का निकालेंगे देखिए, तो नी का ये आपका हो गया, ये आपका माइनर कोड हो गया, ये आपका मेजर कोड हो गया, और एक इस टाइप का कोड बनेगा इस टाइप का, लेकिन ये अलग कोड है। तो इसका यदि हम माइनर निकालेंगे तो ऐसे निकलेगा, मेजर निकालेंगे तो ऐसे निकलेगा। तो दोस्तों आप सभी लोग को भी इसी तरह से कोड निकालना है, और जब भी कोई गाना आप प्ले करेंगे, कोई धुन प्ले करेंगे तो इसको आप यूज कर सकते हैं। तो अच्छा तरीका से देखिए जानकारी लेने के लिए आप इस आधार से जो है आप कोड लगा सकते हैं। ऐसे यदि आप नॉर्मल शॉर्ट में देखेंगे तो लोग मेजर माइनर के हिसाब से नंबर बाय नंबर लगाते हैं, लेकिन इस आधार से दोस्तों मैंने इसीलिए बताया क्योंकि गाना जिस प्रकार से हमारा ऑक्टिव है तो ऑक्टिव में जो है ज़्यादातर इसी टाइप का अप्लाई होता है जो मैंने बनाया है कोड। तो जैसे सा के लिए ज़्यादातर सा गापा ही यूज होता है कोड में, ये, और रे के लिए ज़्यादातर जो है यही यूज होता है। उसके बाद गा के लिए देखिए इस टाइप का यूज होता है। तो आपको भी इस तरह से जो है आप कोड फाइनल करके आप अच्छे से प्ले कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आप सभी को ये अच्छे से समझ में आ गया होगा video. तो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो बिल्कुल chhotanagpur piano को दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिएगा।